नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का uc live के ऊपर। मेरा नाम है आशुतोष और आज मैं आपके लिए फिर से एक नया सेशन लेके आया हूं जिसमें हम करने जा रहे हैं मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन, जो कि अभी आपका सीजीएल का जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें आए हुए। तो ये सारे के सारे जो भी क्वेश्चन लेके आया हूँ ये ऑलरेडी ऑलरेडी जो आपका एग्ज़ाम हो चुका है, दिसंबर फर्स्ट को हुआ था और सेकंड को हुआ था। उन शिफ्ट में जो एग्ज़ाम में जो जिस तरह के क्वेश्चन आए थे वो क्वेश्चन मैं आपको लेके आया हूँ। तो जो भी बच्चा अभी पेपर देने जा रहा है या जिसका पेपर है वो इसको ज़रूर देख के जाए और यहाँ से प्रैक्टिस ज़रूर करे, क्योंकि हो सकता है आपको इस तरह के क्वेश्चन आने को मिले। ज़रूरी नहीं आपको सिर्फ सीजीएल को ही सीजीएल के ही एग्ज़ाम में देखने को मिलेंगे। अगर आप जीडी का पेपर दोगे या फिर जैसा कि आप सभी को पता है सीएचएसएल का एग्ज़ाम आ चुका है, तो उसमें भी आपको इस तरह का पैटर्न देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला काम है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो ये रहा आपके सामने सबसे पहला क्वेश्चन जो ऑलरेडी एग्ज़ाम में आया हुआ है। तो ये क्वेश्चन अभी शिफ्ट वन या टू में आया हुआ था किसी न किसी में। तो जो मेरे स्टूडेंट थे उन्होंने मेरे को ये सारे के सारे क्वेश्चन बना के दिए हैं। तो करते हैं एक एक करके क्या आता है क्या नहीं आता। ठीक है, क्या बोला है, which letter cluster will replace the question mark to complete the given series. ठीक है, लेटर सीरीज का क्वेश्चन है, आपको एक सीरीज दे रखी है, आपको ये क्वेश्चन मार्क को फिल करना है। तो आप इसको ट्राई कीजिए, देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर देते हैं। मैं भी इसको लिखता हूँ, मैं यहाँ पे इसको लिखता हूँ, आप इसको ट्राई कीजिए साथ साथ में। ठीक है, चलिए जी, उम्मीद करूँगा आप इसको ट्राई करोगे। तो सबसे पहले मैंने लिखा X Q N H, X Q N H Y O N Y O Q D. ठीक है, अब मेरे को सबसे पहले देखना है एक्स और वाई में क्या रिलेशन है। तो आप बोलोगे सर यहाँ पे तो प्लस वन का इंक्रीज हुआ है, ठीक है, सामने प्लस वन का इंक्रीज दिख रहा है। लेकिन ओ और क्यू में आप बोलोगे सर यहाँ पे तो माइनस टू का आ गया, लेकिन एन और क्यू में आप जाओगे तो यहाँ पे तो प्लस थ्री दिख रहा है, और एच और डी में माइनस फोर का डिक्रीज दिख रहा है। तो मतलब पहला लॉजिक मेरे पास ये आ चुका है। अब नेक्स्ट लॉजिक देखता हूँ, मेरे को नेक्स्ट में जाना है जेड एम टी जेड। ठीक है, तो यहाँ पे देखूंगा तो फिर से क्या आ जाएगा, प्लस वन आ जाएगा, यहाँ पे माइनस टू आ जाएगा, यहाँ पे प्लस थ्री आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास माइनस फोर। तो ये मेरे पास एक लॉजिक दे रखा है। अब मेरे को निकालना क्या है, अब इसके बाद की वैल्यू निकालनी है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, अब इसके बाद की वैल्यू निकालनी है। अब z में जैसे ही प्लस वन करूँगा तो डेफिनेटली बात है a मेरे पास आएगा, यहाँ पे माइनस टू करना है तो मेरे पास आ जाएगा k। कैसे, तेरह में दोगे ग्यारह, ग्यारह पे होता है k। अब मेरे पास ऑप्शन पहला और दूसरा लास्ट तो एलिमिनेट हो चुका है। अब t में मेरे को क्या करना है, प्लस थ्री करना है, तो मेरे पास आ जाएगा w, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा।
तो उम्मीद करता हूँ आपने भी इस क्वेश्चन को कर लिया होगा। इजी क्वेश्चन था, अभी आपके पेपर में आया हुआ है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, क्या बोला है, select the option that is related to fifth term in the same way second term is related to first term and fourth term is related to third. जैसे आपकी सेकंड फर्स्ट को रिलेट कर रही है, फोर्थ थर्ड को रिलेट कर रही है, वैसे ही कोई टर्म आपकी फिफ्थ से रिलेट करेगी। सॉरी, मैं थोड़ी सी माफ़ी मांगूंगा, मैं हिंदी में नहीं ले पाया क्वेश्चन, क्योंकि मैं चाहता था कि जल्दी से जल्दी मैं आपको ये क्वेश्चन करवा दूँ, ठीक है। तो मैं हिंदी में आपको यहाँ पे सीधे एक्सप्लेन कर दिया करूँगा। चलिए जी, तो इरेज करता हूँ मैं, फिर देखते हैं कैसे इसको करना है। आप भी इसको साथ साथ में ट्राई कीजिए, ठीक है। मैं लिख लेता हूँ G R A P E S, grapes का लॉजिक दे रखा है S A R E P G. अब ये क्वेश्चन बहुत इजी है। इन्होंने क्या किया है, पहले इनको क्रॉस में मल्टीप्लाई सॉरी क्रॉस कर दिया है। जी यहाँ पे चला गया, एस यहाँ पे चला गया। अब इसके बाद क्या किया है, मैं यहाँ पे कलर चेंज करता हूँ, आप भी साथ साथ कीजिए। इसके बाद ए यहाँ पे आ जाएगा, आर यहाँ पे, ई यहाँ पे, पी यहाँ पे, मतलब बीच वाले लेटर आपस में क्रॉस और फर्स्ट और लास्ट को आपस में क्रॉस किया है। अब मेरे को निकालना है किसका है, नंबर का, तो मैं लिख लेता हूँ N U M B E R, ठीक है। तो सबसे पहले तो आ जाएगा आर और यहाँ से लास्ट में चला जाएगा N, R N R N, सभी में आर एन दिख रहा है। अब यहाँ पे आ जाएगा एम और यहाँ पे आ जाएगा यू, यहाँ पे आ जाएगा ई और यहाँ पे आ जाएगा बी। तो मेरे पास आ गया R M U R M U R M U, option number three मेरा क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपने भी इसको कर लिया होगा। इजी क्वेश्चन है, ऑलरेडी अभी के जो एग्जाम हुए हैं उनमें आए हुए हैं। तो अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या बोला है, six friend A B C D E F are sitting in a circle facing centre, ठीक है। छह दोस्त है, सर्कल में बैठे हैं और सारे के सारे सेंटर की तरफ फेस कर रहे हैं। आगे बोला but not in a same order, same order में नहीं है, ये नहीं पता कौन कहाँ किसके साथ में बैठा हुआ है। आगे बोला है बी एंड सॉरी ठीक है, B and E are not immediate neighbour of each other. तो सबसे पहला काम है सर्कल बना लेते हैं और कंडीशन लिख लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है। बोला बी और ई साथ में नहीं बैठते, बी के साथ में ना तो ई आता है, मैंने यहाँ पे लिख लिया। आगे बोला है B is second to the right of A, A से सेकंड राइट में मेरा कौन आ जाता है, बी आ जाता है, यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। C is not immediate neighbour of A, A के साथ में सी नहीं आता। चलिए जी, आगे बोला only two people sit between D and A, D और ए के बीच में सिर्फ दो ही पर्सन बैठते हैं।
आपसे पूछा है what is the sitting position of F, F की सिटिंग पोजीशन आपको बतानी है। चलिए अब यहाँ पे मैं देखता हूँ तो मेरे पास ए दो बार रिपीट हुआ है, तो मैं ए को उठा लेता हूँ। तो ए से सेकंड राइट पे बी, ए को यहाँ रखता हूँ वन टू, बी आ चुका है मेरा यहाँ पे। अब बोला ए के साथ में सी तो नहीं आएगा, एक दो जगह यहाँ पे ना तो सी यहाँ पे आएगा ना तो सी यहाँ पे आएगा। और ए से दो छोड़ के डी, एक दो छोड़ के डी, एक दो छोड़ के डी, तो मतलब डी तो सामने आएगा। चलिए जी, अब बी के साथ ई नहीं आएगा, मतलब ई यहाँ पे नहीं आएगा। चलो अब सी अगर इन दो जगह पे नहीं आएगा तो सी के लिए तो एक ही जगह बची, कौन सी बची, ये वाली, और ई के लिए जगह बची ये वाली, और लास्ट जगह जो थी वो आ जाएगी एफ की। चलिए जी, तो क्वेश्चन हमारा हो चुका है सॉल्व। ठीक है, बस आपको कंडीशन लिखनी थी और उसको सॉल्व करना था। अब पूछा what is the position, sitting position of F, immediate neighbour of A and C, नहीं जी ए और सी का तो नेबर नहीं है। आगे बोला second to the left of A, नहीं जी सेकंड लेफ्ट ऑफ ए भी नहीं है। Third to the right of C, C से थर्ड राइट में है क्या, अगर मैं देखूं first second right third, third right of C, ठीक है बिल्कुल सही। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर थ्री इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। इजी क्वेश्चन था, जस्ट आपको क्या करनी थी, कंडीशन नोट डाउन करनी थी। अगर आपने कंडीशन लिख ली तो ये क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, फिर से लेटर सीरीज का क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है जो अभी हमने पहले किया था वैसे ही है। ठीक है, क्या बोला है, select the option that is related to third letter cluster in the same way second letter cluster to the first letter cluster. जैसे सेकंड फर्स्ट से रिलेट कर रहा है, थर्ड से कोई फोर्थ वाला रिलेट करेगा। तो मैं इसको लिखता हूँ, आपको इसको ट्राई करना है। चलिए F E L T P A और वी पी, ठीक है, करते हैं इसको ट्राई। चलिए अब यहाँ पे सबसे पहले मेरे को देखना है इनके बीच में हो क्या रहा है। ठीक है, अगर मैं देखूं तो F और P, F मेरा सिक्स, एफ सिक्स और यहाँ पे तो सामने दिख रहा है प्लस टेन का इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे तो मेरे को सामने दिख रहा है प्लस टेन का, लेकिन यहाँ पे माइनस फोर का। नेक्स्ट चेक करते हैं L और V, L और V, तो मेरे पास आ जाता है प्लस टेन। ठीक है जी, लॉजिक आ चुका है plus ten minus four plus ten. तो नेक्स्ट मेरे को सामने दिख रहा है माइनस फोर। ठीक है, मतलब मेरे पास ये लॉजिक दे रखा है। अब मेरे से पूछा है सैक का, एस ए सी के, सैक का निकालना है। तो जैसे ही मैं एस में प्लस टेन करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा सी, सबसे पहले आ जाएगा सी। तो सी से ना तो ये वाला स्टार्ट हो रहा है ना ये वाला, ये मतलब ये दो ऑप्शन बचे हैं। ठीक है, अब ए में माइनस फोर करता हूँ तो मेरे पास आ जाता है, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा डब्ल्यू। तो ये देखिए, तो ऑप्शन नंबर मेरा क्या होगा, थर्ड यहाँ पे राइट आंसर होगा। एक बार कंफर्म कर लेते हैं। सी में जैसे टेन ऐड करूंगा, थ्री टेन थर्टीन, थर्टीन में आ जाता है M C W M, option number three इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। इजी क्वेश्चन था, बस आपको लॉजिक ढूंढना है। लॉजिक क्या है, अगर आपको प्लेस वैल्यू याद है तो आप आराम से कर सकते हो। और मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ प्लेस वैल्यू से बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए बोला inventor is related to imagination in the same way teacher is related to dash. Inventor कौन होता है? जो किसी चीज की इन्वेंशन करता है, ठीक है। अब कोई इन्वेंटर है तो इमेजिनेशन होगी तभी वो उस चीज़ को क्या करेगा, इन्वेंट करेगा। अगर मैं इमेजिन करूं कि मैं ये चीज़ कर, कर सकता हूं तभी मैं उसको क्या करूंगा, इन्वेंट करूंगा। तो टीचर का रिलेशन किसके साथ होगा, प्रोफेशन के साथ बिल्कुल नहीं, डिसिप्लिन के साथ बिल्कुल नहीं, टीचर क्या रीड है नहीं जी, तो यहाँ पे आ जाएगा नॉलेज। तो टीचर का रिलेशन किसके साथ होगा, नॉलेज के साथ। टीचर को क्या होगा, नॉलेज होगा तभी वो चीज़ें आगे कर पाएगा। जैसे इन्वेंटर के पास इमेजिनेशन होगी तभी काम चलेगा, टीचर के पास नॉलेज होगा तभी काम चलेगा। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर सेशन अच्छा लग रहा है, अभी तक के क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, नंबर सीरीज का क्वेश्चन है। अब आपको देखना है यहाँ पे क्या लॉजिक है। बहुत ही प्यारा लॉजिक था इस क्वेश्चन के अंदर, देखते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे देखूं तो 64 और 67 में माइनस थ्री का डिफरेंस आया हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट में एक डिजिट छोड़ के जाता हूं तो यहाँ पे भी मेरे को क्या दिख रहा है, माइनस थ्री का डिफरेंस दिख रहा है। अब मेरे को अल्टरनेटिव चेक करना पड़ेगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे देखूं तो कौन सी वैल्यू उठा के मैं ये रखूं ताकि मेरा 85 भी आ सके। अगर यहाँ पे माइनस तीन है तो अगर मैं यहाँ पे प्लस थ्री करता हूँ तो मेरे पास वैल्यू आती है 82। अब 82 में मैं फिर से प्लस थ्री करता हूँ तो मेरे पास आ जाता है 85। मतलब मेरा राइट आंसर क्या होगा, 82 यहाँ पे राइट आंसर होगा। आप इस तरह के क्वेश्चन को ऑप्शन के साथ भी खेल सकते हो, आपको बस ऑप्शन देखनी है और वहां से भी इसका आंसर निकाल सकते हो। इजी क्वेश्चन था, ऑलरेडी आपके शिफ्ट में आ चुका है, जिन्होंने एग्जाम दिया होगा उनको पता होगा, जो देने वाले हैं उनको भी यहाँ से दिमाग में लेके चलना है इस तरह के लॉजिक को। चलिए जी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन ऑलरेडी आ, आया हुआ एग्जाम में, तो मैंने क्या बोला था, यहाँ से आपको जरूर क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो आ चुका। देखिए जी, जिन्होंने पढ़ा होगा उनको तो निकाल लिया होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो जरूर फंसे होंगे। अब क्या बोला है, सम जग्स आर बोतल, तो मैं इसको बनाता हूँ, आप भी साथ में ट्राई कीजिए। सम जग्स आर बॉटल, ठीक है। आगे बोला नो बॉटल इज कैंडी, कोई भी बॉटल जो है वो कैंडी नहीं है, ठीक है जी, कोई भी बॉटल कैंडी नहीं है। आगे बोला all spoon are bottle, all spoon are bottle, मतलब ऑल स्पून आर बॉटल कैसे बनेगा, इस तरह से बनेगा। इसको बना लेते हैं, मैं थोड़ा सा इसको चेंज करके यहाँ पे ये लिख लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे कैंडी को अलग से कर देता हूँ, उम्मीद कर रहा हूँ आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे हाइड नहीं हो रहा होगा, ठीक है। ऊपर वाली डायग्राम मैं इरेज कर देता हूँ ताकि मेरे को ईजिली चीज़ें समझ आ जाए।
अभी इसी के ऊपर मेरे कंक्लूजन है, देखते हैं। सबसे पहले बोला सम जग्स आर स्पून, क्या कुछ जग स्पून दिख रहे हैं? जग का रिलेशन सिर्फ बी के साथ है, स्पून के साथ नहीं है, ये तो हो गया फॉल्स। आगे बोला no spoon is candy, spoon candy बिल्कुल सही है, इसके अंदर नहीं जा सकता, तो ये तो हो जाएगा ट्रू। आगे बोला no jug is spoon, jug spoon positive statement negative conclusion कैसे चेक करूं, तो ये तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। हाँ चलिए जी, अब आगे देखते हैं। No jug is candy, no jug is candy, इसका रिलेशन तो मैं बता ही नहीं सकता, ये वाला भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आपने यहाँ पे एक चीज़ देखी कि सेकंड कंक्लूजन तो मेरा फॉलो कर रहा है, लेकिन यहाँ पे सम और नो के साथ जग स्पून जग स्पून दे रखा है, मतलब यहाँ पे जो आंसर होगा वो क्या होगा, आइदर कंक्लूजन वन और थ्री एंड सेकंड फॉलो। क्यों? मैंने आपको ऑलरेडी बताया था सम ए आर बी और नो ए आर बी, अगर दोनों स्टेटमेंट रॉन्ग होती हैं और आइदर ऑप्शन में है तो हमारा आंसर क्या आता है, आइदर आता है। तो यहाँ पे देखो दोनों स्टेटमेंट क्या है, गलत है, और दोनों में क्या है, जग जग स्पून स्पून, तो मेरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन इसका क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपने भी यही आंसर दिया होगा। अगर सेशन अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए जी, इसी शिफ्ट में दूसरा क्वेश्चन भी किसका आया हुआ है, सिलॉग का आया हुआ है, तो मतलब चार नंबर की सिलॉग आपको देखने को मिलेगी। चलते हैं नेक्स्ट में। क्या बोले, नो डोर इज डॉग, तो मैं यहाँ पे बना देता हूँ नो डोर इज डॉग। आगे बोला ऑल डॉग्स आर कैट, सारे के सारे डॉग्स क्या हैं, कैट हैं। चलिए अब ये तो इसके अंदर आ ही नहीं सकता ना, चलो आगे बोला नो डोर इज कैट, कोई भी डोर कैट नहीं है। डोर का रिलेशन सिर्फ डी के साथ है ना, डोर का रिलेशन सिर्फ डी के साथ है, इसके साथ नहीं है। चलिए जी आगे बोला नो कैट इज डोर, फिर से वही बात होगी, ऊपर वाली बात ये वाली बात सेम है। आगे बोला some cat are dog, some cat are dog, तो बाहर से अंदर की तरफ सम वाली कंडीशन हमेशा क्या होती है, ट्रू होती है। आगे बोला ऑल कैट आर डॉग, के सारे के सारे कैट डॉग्स है, बिल्कुल नहीं। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो मेरा राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number four, only conclusion three follow, only conclusion three follows. उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा और आपने भी यही आंसर दिया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर से हमारे पास नंबर सीरीज के दूसरा क्वेश्चन आ चुका है। मतलब जो हुआ है पेपर मेमोरी बेस, उसमें सारे के सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो आपको इनको एक बार ज़रूर करना है ताकि आपको पता चले कि इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो मैं इसको लिखता हूँ, आप इसको ट्राई कीजिए, ठीक है। देखता हूँ कितने बच्चे इसका आंसर निकालते हैं, क्योंकि इसके पीछे बहुत ही प्यारा लॉजिक था।
चलिए जी, अब यहाँ पे मैं देखता हूँ तो यहाँ पे तो ये जो चीज़ दिख रही है ये मेरे को टू टाइम्स दिख रहा है, ठीक है। 167 का अगर मैं टू टाइम्स करता हूँ तो मेरे पास 334 आ जाता है, और यहाँ पे देखता हूँ तो यहाँ पे तो सिक्स टाइम्स दिख रहा है, लेकिन उसके अलावा मेरे को कहीं पे भी टाइम्स नहीं दिख रहा, सिर्फ दो जगह दिखा है। तो मतलब हो सकता है यहाँ पे कुछ और लॉजिक हो। Thirty six plus five forty one. अब देखो यहाँ पे जो लॉजिक आ रहा है, देखो सबसे पहले इन्होंने क्या किया, सिक्स वैल्यू से मल्टीप्लाई किया फिर प्लस किया, मतलब डेफिनेटली यहाँ पे क्या हुआ होगा, मल्टीप्लाई हुआ होगा किससे, फोर से। तो अगर मैं फोर्टी वन को फोर से करता हूँ, फोर वन सिक्सटी फोर, तो यहाँ पे आना चाहिए वन सिक्सटी फोर। अब इसी को कंफर्म करने के लिए यहाँ पे मल्टीप्लाई फोर था तो मतलब यहाँ पे माइनस थ्री करता हूँ, वन सिक्सटी सेवन आ जाता है। मतलब मेरा लॉजिक सही है और मेरा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। इस क्वेश्चन में इसने आपसे दो ऑपरेशन लगाए, एक तो लगाया मल्टीप्लाई का, एक तो उसने करवाया मल्टीप्लिकेशन, दूसरा उसने क्या किया सब्ट्रैक्शन और एडिशन, ठीक है। तो ये जो था मिक्स सीरीज का क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। अगर आपको इस तरह का क्वेश्चन देखने को मिलेगा तो अब आप आराम से कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा ब्लड रिलेशन का। तो मैं पहले क्वेश्चन पढ़ देता हूँ क्योंकि यहाँ पे हिंदी वाले बच्चे भी हैं, उनको थोड़ी सी दिक्कत आ रही होगी, तो मैं इनको पढ़ देता हूँ, ठीक है। क्या बोला है, L plus U means L is sister of U, मतलब प्लस जो है वो किसके लिए यूज होता है, सिस्टर के लिए, ठीक है। Hash means L is husband, ठीक है, हैश जो है वो हस्बैंड की बात कर रहा है, ठीक है। चलिए जी, अच्छी बात है। आगे बोला है डॉलर, डॉलर मीन डॉटर, ठीक है, जो डॉलर है वो किसकी बात कर रही है, डॉटर की बात कर रही है। चलिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डॉटर। आगे देखते हैं percent, percent mean mother, percent किसका निशान है, मदर का। वैसे तो मैंने इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन करवाए हैं, तो जरूर देखिएगा सीरीज को। आगे बोल रहे हैं at the rate, at the rate का क्या मतलब है, ब्रदर, एट द रेट का मतलब है ब्रदर। तो ये सारे के सारे निशान हमें कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट करते हैं, तो मैंने इनको साइड में लिख लिया। अब इसी के ऊपर क्वेश्चन क्या पूछा है, आपको बताना है M is the wife of O. तो अब इस तरह का जब भी क्वेश्चन आता है, मैंने क्या बोला है, हमेशा लास्ट ऑप्शन से ट्राई करना होता है। तो सबसे पहले थर्ड ऑप्शन को उठा के देखते हैं, थर्ड फिर फोर्थ फिर सेकंड देखेंगे, क्या पता फर्स्ट में भी हो सकता है। चलिए जी, क्या बोला हुआ है, सबसे पहले थर्ड देखते हैं। P dollar M, P is daughter of M, M की किसी के साथ शादी हुई है और पी आ जाएगी इनकी डॉटर। चलिए जी, आगे बोला P hash K, P is husband, P कहाँ, अच्छा यहाँ पे है। M percent R, M is mother of R, M is mother of R, ठीक है जी। चलिए आगे देखते हैं, R plus K, R is sister of K, चलिए जी के की सिस्टर आ गई।
आगे कहाँ गया, के परसेंट ओ, के की शादी हुई, K is mother of O. चलिए तो ये मेरा पहला डायग्राम बोला, M is wife of O, नहीं जी तो ये तो नहीं बताता कि M is wife of O, ठीक है, तो ये वाला तो हो जाएगा गलत, मतलब ऑप्शन नंबर थ्री तो मेरी हो चुकी है एलिमिनेट। अब मेरे को उठानी चाहिए option number four, option number four उठा के देखते हैं, क्या पता यहीं से आंसर आ जाए। M percent P, M is mother of P. चलिए जी आगे बोला P plus K, P plus K, P is sister of K। आगे क्या बोला है कि K at the rate R, K is brother of R, ठीक है। R dollar O, R is daughter of O. अब यहां से देखो, अगर आर डॉटर है ओ की तो ओ डेफिनेटली फादर होगा और एम उसकी वाइफ होगी, तो मतलब ऑप्शन नंबर फोर मेरे को बताता है राइट रिलेशन। तो ये था मेरा राइट आंसर, उम्मीद करता हूँ आपने भी कर लिया होगा। इजी क्वेश्चन होता है, बस आपको ये वाली चीज़ डिकोड करने आनी चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। इसमें क्या बोला है, four letter cluster have been given out of which three are alike in the same manner and one is different. Select the letter cluster that is different. ठीक है, तीन एक तरह के होंगे और एक अलग होगा, मतलब मैं बोलूँ तो सीधी सी बात ऑड वन आउट। इसमें से हमें ढूंढना है ऑड वन आउट। तीन में एक लॉजिक होगा और एक ऐसा क्वेश्चन होगा जिसमें वो लॉजिक नहीं होगा। तो ढूंढते हैं, सबसे पहले देखते हैं किस तरह का क्वेश्चन है ये। सबसे पहले मैं लिखता हूँ बी डी एच एन और वी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो यहाँ पे तो सामने दिख रहा है प्लस टू का एडिशन, यहाँ पे मेरे को दिख रहा है प्लस फोर का एडिशन, यहाँ पे मैं चलता हूँ तो यहाँ पे प्लस सिक्स का एडिशन और ठीक है चौदह और ठीक है यहाँ पे आ जाता है एट का एडिशन। तो एक लॉजिक हो सकता है मेरे पास ये हो, ठीक है। दूसरा देखता हूँ मैं यहाँ पे D F D F J P X, यहाँ पे देखता हूँ प्लस टू का एडिशन सामने दिख रहा है, साचा ठीक है जी तीन, ठीक है। आगे देखते हैं छः चार दस, ठीक है, और ठीक है तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास इस छः और पी से एक्स पे जाने के लिए आ जाता है एट। मतलब मेरे पास लॉजिक बिल्कुल क्लियर चला हुआ है, मतलब यही लॉजिक चलेगा। अब नेक्स्ट में देखते हैं, हो सकता है ये वाला ऑड वन आउट हो, ठीक है। मैं देखता हूँ प्लस टू प्लस फोर।
चलिए जी, छः प्लस आठ, ठीक है। तो मतलब मेरे पहले तीन तो बिल्कुल सेम है। अब इसमें देखता हूँ क्या है, प्लस टू है, यहाँ फोर भी है, यहाँ पे देखते हैं ये प्लस सिक्स है, एट नहीं है। यहाँ पे अगर आप देखोगे एफ में जो कर रखा है इन्होंने प्लस नाइन कर रखा है, यहाँ पे एफ नहीं आना चाहिए था। अगर एट का एडिशन होता तो एफ नहीं आता। ये दे रखा है ऑप्शन नंबर फोर मेरा ऑड वन आउट। तो इजी नहीं था, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, चारों के चारों ऑप्शन देखने पड़ने थे। वैसे अगर आपकी स्पीड अच्छी है तो आप आराम से कर सकते हो, ठीक है। आपको बस प्लेस वैल्यू याद होनी चाहिए। प्लेस वैल्यू से बहुत सारे क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से मेरे पास क्या है, प्लेस वैल्यू का है, मतलब लेटर सीरीज का है। क्या बोला, एक लेटर की सीरीज दे रखी है, आपको ये पूरी की पूरी फिल करनी है, ठीक है। आपको ये लेटर सीरीज फिल करके बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। चलिए जिसको मैं इरेज करता हूँ, मैं इसको यहाँ पे लिखता हूँ, आप इसको ट्राई कीजिए साथ साथ में, ठीक है। वी ए डब्ल्यू, ये तो बहुत ईजी है, सामने दिख रहा है, ठीक है। ए से सी में, ए से बी में जाने में प्लस वन और सी से ए में जाने में आपको दिखेगा माइनस टू का गैप। यहाँ पे टी से ट्वेंटी से ट्वेंटी थ्री प्लस थ्री, मतलब एक लॉजिक है, plus one minus two plus three. आगे देखते हैं जी, आगे देखते हैं, बी से सी में जाने के लिए फिर से प्लस वन और सी ए से वाई पे जाने के लिए माइनस टू और यहाँ पे डब्ल्यू से जेड तेईस और तीन छब्बीस, ठीक है जी। तो यहाँ पे तो आ जाएगा सी वाई जेड, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे को करना है प्लस वन प्लस वन में आ जाता है डी, तो मतलब ये भी एलिमिनेट, ये भी एलिमिनेट, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे को करना है माइनस टू, वाई से जैसे ही टू माइनस करूँगा तो मेरे पास आ जाएगा डब्ल्यू, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, D W C, option number three इसका राइट आंसर होगा। ये सारे क्वेश्चन सिर्फ आपकी प्लेस वैल्यू के ऊपर डिपेंड करते हैं। अगर आपको प्लेस वैल्यू याद है, आपके दिमाग में छपी हुई है, तो आप इसको आराम से कर लोगे, नहीं तो एक तरीका मैंने बताया था आपको, ए से लेके एम फिर एन से लेके जेड, इस तरह से आपको पेपर में लिख लेना है और इनकी प्लेस वैल्यू लिख लेनी है, चार पाँच छः, ठीक है, तेरह चौदह, फिर ऐसे करके छब्बीस, ताकि अगर आपको ऑपोजिट वाला क्वेश्चन दिखे तो वो भी आप आराम से कर सको, इनकी प्लेस वैल्यू दिखे तो वो भी आप आराम से कर सको। अब आपके ऊपर है आप कैसे इसको करते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, एक मिनट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देख रखा है which two sign should be interchange to make the given equation correct. इस इक्वेशन को करेक्ट करने के लिए मतलब लेफ्ट हैंड साइड मेरे को बराबर करना है राइट हैंड साइड के। इस इक्वेशन को करेक्ट करने के लिए मेरे को इन साइन के साथ खेलना पड़ेगा, मेरे को देखना पड़ेगा कौन सा साइन मैं चेंज करूं तो मेरा लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल हो जाए, ठीक है। तो मैं सबसे पहले बोला था मैं या तो थर्ड उठाऊंगा या फोर्थ उठाऊंगा, ठीक है, नीचे से स्टार्ट करूंगा तो मैं थर्ड उठा के देखता हूँ, ठीक है।
चलिए जी, थर्ड वाली है मल्टीप्लाई और प्लस को चेंज करना है, मतलब यहाँ पे आ जाएगा प्लस और यहाँ पे आ जाएगा मल्टीप्लाई, ठीक है। तो बहत्तर, ठीक है, चलिए जी यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ seventy two plus twelve into one upon thirty six minus forty eight into thirty, बारह तेरह छः बारह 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 छत्तीस। अब यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये तो आ रहा है फ्रैक्शन में, और इसको सॉल्व करने के बाद अगर यहाँ पे देखूँ जी तीन दूने छः सात आठ चार चार ते बारह तेरह, बिल्कुल नहीं, यहाँ से तो नहीं आएगा, मतलब ये वाला ऑप्शन नंबर आ, कौन सा था, थ्री, तो मेरा एलिमिनेट हो चुका है। डिवाइड और मल्टीप्लाई को देखते हैं, डिवाइड की जगह अगर मैं मल्टीप्लाई, ठीक है, यहाँ पे डिवाइड करता हूँ, यहाँ पे मल्टीप्लाई करता हूँ, seventy two multiply one upon twelve into thirty six, बारह तेरह छत्तीस minus forty eight plus thirty, ठीक है, तीन दूने छः सात तेरह इक्कीस तो सोलह, ठीक है, माइनस फोर्टी एट प्लस थर्टी, यहाँ से अगर मैं थर्टी का एडिशन कर दूँ छः तीन एक चार दो सौ चालीस, नहीं यहाँ से भी नहीं आएगा, मतलब थर्ड और फोर्थ तो नहीं आ रहा। आप सेकंड को चेक करते हैं, ठीक है, प्लस और डिवाइड को चेंज करते हैं, यानी कि डिवाइड की जगह आ जाएगा मेरा प्लस और यहाँ पे डिवाइड आ जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं seventy two into twelve plus thirty six minus forty eight जी माइनस फोर्टी एट, कोई क्वेश्चन क्वेश्चन गलत तो नहीं देख तो नहीं होगा क्योंकि इससे कटेगा नहीं। एक मिनट, फोर्थ वाले पे डाउट आ सेवेंटी टू डिवाइड की जगह आ जाएगा मल्टीप्लाई और मल्टीप्लाई की जगह आ जाएगा डिवाइड, ठीक है, अच्छा ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा बारह और यहाँ पे आ जाएगा छत्तीस, ठीक ठीक है, ये मैंने गलत नहीं आ रहा, ठीक है। बारह छिके बहत्तर, छत्तीस को छः से किया, छः छिके छत्तीस या अट्ठारह तीस अठारह उन्नीस बीस इक्कीस दो सौ सोलह, दो सौ सोलह में तीस का एडिशन छः तीन एक चार दो सौ छियालीस, दो सौ छियालीस में फोर्टी एट, सोलह में से आठ गए आठ, अब यहाँ पे बचे तेरह, तेरह में चार गए नौ, दो, एक सौ अट्ठानवे, मतलब ऑप्शन नंबर फोर ही इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। मैंने पहले कैलकुलेशन में गलती कर दी थी, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेगा, अच्छे क्वेश्चन है, तो इन क्वेश्चनों को आपने सिर्फ, हो सकता है आपका ऑप्शन थर्ड या फोर्थ या सेकंड यहीं से दिख जाए, ठीक है। फर्स्ट बहुत कम बार होता है, लेकिन आपने ट्रायल लास्ट से करना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलिए नेक्स्ट बोला है Riya is younger than Ram, ठीक है, Kishan is younger than Ram but elder than Riya, Sandhya is elder than Sheetal and Ram both Ram is younger than Sheetal. मतलब ये मैं बोलूँ तो रैंकिंग का क्वेश्चन हो सकता है या फिर हाँ ऑर्डर और रैंकिंग का क्वेश्चन है, ठीक है। सबसे पहले बोला है रिया जो है वो छोटी है राम से, यंगर का क्या मतलब होता है, छोटा, मतलब राम जो बड़ा है रिया से, ठीक है। आगे बोला Kishan is younger than Ram, Kishan भी राम से छोटा है, राम से छोटा ही है कौन, हमारा किशन, ठीक है। आगे बोला बट एल्डर देन रिया, जो किशन से एल्डर है रिया, ठीक है, किशन जो है रिया से एल्डर है, ठीक है। आगे बोला Sandhya is elder than, Sandhya is elder than Sheetal, ठीक है, एंड राम, ठीक है, शीतल और राम। तो मतलब यहाँ से तो मेरे पास एक कंडीशन बन चुकी है, शीतल यहाँ पे भी हो सकती है, ठीक है, और इन सब में सबसे पहले आ जाएगी संध्या, ठीक है। अब बोला who is the third youngest, first second third, third पे मेरे पास क्या आ रहा है, राम आ रहा है, तो थर्ड यंगेस्ट कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर टू मेरे पास क्या होगा, राम होगा। क्लियर है, इजी क्वेश्चन होते हैं, बस आपको एक बार देखना होता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आगे बोला in certain code magic is coded as N T, ठीक है, और कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, मैं इसको लिखता हूँ, आप भी इसको ट्राई कीजिए, ठीक है। मैं यहाँ लिखता हूँ एम ए जेड आई सी का कोड दे रखा है N Z T H X. अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, एम और एन, ए और जेड, ये तो ऑपोजिट दिख रहे हैं, ठीक है, लेकिन हाँ ऑपोजिट टी जेड नहीं, ये ऑपोजिट है, आई और एच, यहाँ पे माइनस आ रहा है, फिर ये फिर से ऑपोजिट आ गया जी। यहाँ पे अगर मैं माइनस कर दूँ तब भी सेम है, भी ऑपोजिट है और ऑपोजिट है। मतलब इन्होंने क्या कर रखा है, जो वॉवल हैं उनको ऑपोजिट नहीं है, उनका है माइनस वन, और जो मेरे कॉन्सोनेंट हैं उनका ले रखा है ऑपोजिट लेटर, ठीक है। तो ये इसके अंदर लॉजिक है। अब मेरे से पूछा है हॉर्स का, एच ओ आर एस का, ठीक है, इसको लिखता हूँ, आप इसको ट्राई कीजिए। अब एच के ऑपोजिट कौन सा आ जाएगा, एस आ जाएगा, ठीक है, एच के ऑपोजिट एस और एस के ऑपोजिट एच। तो मेरे को देखना है एस एच, एस और फोर्थ पे एच, अब इन्होंने तो सभी में लिखा हुआ है यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। अब वोवल में क्या कर रहे थे, वोवल में माइनस वन कर रहे थे, तो वोवल में माइनस वन करने पे आ जाएगा S N H, S N, मतलब मेरा क्या आ जाएगा, ये ये भी ठीक है, चलिए चलिए ठीक है। अगला देखते हैं, आर आर के ऑपोजिट आ जाता है I, S N I. तो मेरे को लास्ट वाला देखना पड़ेगा, ई का जो वोवल है वोवल में माइनस वन किया तो D, S N I H D, S N I H D, option number three इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। ये क्वेश्चन वैसे तो था इजी, बस आपको और, क्या बोलते हैं लॉजिक ढूंढना था, ठीक है। लॉजिक अगर आप देखते ना कि सारे ऑपोजिट है तब आप फंस सकते थे, क्यों? क्योंकि इसने यहाँ पे गेम करी हुई थी आई और एच के केस में। अगर आपने ये चीज़ देख ली होगी तो आप इसको कर सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अगर आज अभी तक का सेशन अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा मेरे सामने, मैं देख लेता हूँ क्या बोला हुआ है, आप इसको ट्राई कीजिए, ठीक है। देखते हैं क्या क्वेश्चन है। Select the option that is related to third number in the same way second number is related to first number, ठीक है, and the sixth number is fifth, ठीक है। यहाँ पे ऐसे होगा, ठीक है। अब ये वाला इससे रिलेट कर रहा है, ये वाला इससे रिलेट कर रहा है, आपको यहाँ से रिलेट करके बताना है। चलिए अब मैं देखता हूँ तो फाइव वन सेवन और फाइव के बीच में क्या रिलेशन हो सकता है। अब इसके पीछे लॉजिक बहुत प्यारा है। क्या लॉजिक है? सबसे पहले फाइव में थ्री का एडिशन कर दो तो पाँच में तीन का एडिशन करते हैं तो आठ आता है। एट का क्यूब कितना होता है? पाँच सौ बारह, ठीक है जी। पाँच सौ बारह में यही नंबर ऐड कर दो पाँच, तो आपके पास आ जाएगा पाँच सौ सत्रह, ठीक है। ये आपके पास एक लॉजिक है, ठीक है। अब वही लॉजिक चार प्लस तीन करते हैं तो आ जाता है सात, सात का क्यूब कितना होता है थ्री फोर्टी थ्री, थ्री फोर्टी थ्री में मैं प्लस फोर कर देता हूँ तो मेरे पास आ जाएगा थ्री फोर सेवन, बिल्कुल सही। अब मेरे को निकालना है किसका है, यहाँ पे ये वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अगर देखूँ तो मैं क्या करूँगा, ए में प्लस तीन करता हूँ तो मेरे पास आ जाता है नाइन, नाइन का क्यूब कितना होता है सेवन ट्वेंटी नाइन, और उसमें जैसे ही मैं सिक्स का एडिशन करूँगा तो मेरे पास आ जाएगा सेवन थर्टी फाइव। ये इस क्वेश्चन के पीछे लॉजिक था। बहुत इजी क्वेश्चन नहीं था, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, थोड़ा सा दिमाग लगवा रहा था आपसे। अगर आपने कर लिया है तो मतलब आपकी तैयारी बहुत अच्छी है और आप आने वाला एग्जाम जिनका है वो आराम से क्रैक कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास एक पैटर्न दे रखा है, एक आपके पास सीरीज दे रखी है, ठीक है। फाइव ट्वेंटी सेवन फिफ्टी फाइव, बहुत ही प्यारा लॉजिक था। आप इसको ट्राई कीजिए एक बार, खुद देखते कितने बच्चे इसका राइट आंसर निकालते हैं। या तो ये रो वाइज होगी या फिर ये कॉलम वाइज होगी, इन दो में से कोई एक लॉजिक लगेगा, ठीक है। तो मैं देखता हूँ इसके अंदर लॉजिक क्या था, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने क्या किया, जो हमारे पास फाइव और ट्वेंटी सेवन दे रखे हैं, इन दोनों का सम कर दिया, तो इन दोनों का सम आता है मेरे पास थर्टी टू, ठीक है जी। अब थर्टी टू को इन्होंने रिवर्स ऑर्डर में लिखा, थर्टी टू को ये इन्होंने क्या किया, रिवर्स ऑर्डर में लिखा, तो ये हो गया ट्वेंटी थ्री। अब इसी ट्वेंटी थ्री में इन्होंने क्या किया, इस थर्टी टू को ऐड कर दिया, तो ये मेरे पास आ गया फिफ्टी फाइव। ये एक लॉजिक है। एक बार फिर से देखते हैं क्या किया।
नाइन और थर्टी सिक्स का एडिशन कितना होता है, फोर्टी फाइव। अब फोर्टी फाइव को रिवर्स में लिखेंगे तो क्या आ जाता है, फिफ्टी फोर। अब इन दोनों को ऐड कर दो, पाँच चार नौ, चार पाँच नौ, तो नाइन्टी नाइन मेरे पास आ गया। अब मेरे को निकालना है किसका है, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी फाइव का। तो यहाँ पे लिखता हूँ ट्वेंटी टू प्लस ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाता है पाँच दो सात, दो दो चार, फोर्टी सेवन। इसको मैं रिवर्स में लिखता हूँ तो सेवेंटी फोर, सात चार ग्यारह एक, सात चार ग्यारह बारह, एक सौ इक्कीस। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, एक सौ इक्कीस। तो अगर आपको इस तरह का क्वेश्चन देखते आए और आपका लॉजिक नहीं लगता तो इस लॉजिक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ऑलरेडी एग्जाम में आया हुआ है। मेमोरी वेस्ट मेरे करवाने का क्या मतलब है, ताकि आपको पता लगे कि किस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वाला क्वेश्चन आपको समझ आया होगा, ईजी था, थोड़ा सा दिमाग इसने लगवाया यहाँ पे। चलते हैं। अब बोला in a certain code horse is coded as 125, dog is coded as 27, elephant is coded as, ठीक है। अब ये जब मैं आपको कोडिंग डिकोडिंग सिखा रहा था तो मैंने ये क्वेश्चन आपको बहुत बार करवाया था। क्या कि मैंने बोला था इस तरह से कोड आता है और उसको इस तरह से कुछ लॉजिक होता है, आपको बताना होता है। अब इसमें लॉजिक क्या है, सबसे पहले लिखो एच ओ आर एस ई। अगर आप इसका प्लेस वैल्यू से करोगे तो इसका कभी भी आंसर नहीं आएगा। इसका आंसर क्यों नहीं आएगा, क्योंकि इसमें लॉजिक क्या है, वन टू थ्री फोर फाइव, पाँच वैल्यू है। पाँच का अगर मैं क्यूब निकालता हूँ तो मेरे पास आ जाता है वन ट्वेंटी फाइव। वैसे ही डॉग का देख लो, D O G one two three, three का क्यूब कितना होता है मेरे पास होता है ट्वेंटी सेवन। ये इसके पीछे लॉजिक था। अब एलिफेंट का बोला हुआ है मेरे को निकालने के लिए, तो मैं इसको इरेज करता हूँ। एलिफेंट का निकालना है तो एलिफेंट में देखो कितने डिजिट है, one two three four five six seven eight. Eight का क्यूब करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा पाँच सौ बारह। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन, इसका क्या आ जाएगा राइट आंसर आ जाएगा। तो इस तरह का क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी कोडिंग डिकोडिंग में आपको करवाया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन था। क्या बोला हुआ है, select the option in which word share the same relationship that shared by the pair of words. ठीक है, इनके बीच में कोई एक कॉमन रिलेशनशिप है, जैसे क्रिकेट और ऋषभ पंत। हमें पता है जो क्रिकेट है वो कौन खेलता है, ऋषभ पंत क्रिकेटर है। वैसे ही अगर आप देखो तो इनमें भी एक लॉजिक सेम होगा। क्या सानिया मिर्जा चेस खेलती है? आप बोलोगे नहीं सर ये तो नहीं खेलती। विराट कोहली फुटबॉल नहीं सर। कबड्डी सानिया नेहवाल नहीं सर। बॉक्सिंग मैरी कॉम बिल्कुल सही। उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। इस तरह का बहुत ईजी क्वेश्चन आपको देखने को मिला था। तो ये मेरे पास कुछ क्वेश्चन थे, उम्मीद करता हूँ आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। ये क्वेश्चन आपकी मेमोरी वेस्ट है, जो आपका पेपर हुआ था मैं वहाँ से लेके आया हूँ। मेरे बच्चे कुछ जो मेरे पास पढ़ते हैं उन्होंने पेपर दिया था तो उन्होंने मेरे को बताया था सर इस तरह के क्वेश्चन आए हुए हैं, तो उन्होंने एक पेपर का पैटर्न मेरे को बताया था, लिख के लाए थे।
तो उम्मीद करता हूँ आपने ये पेपर किया होगा सॉल्व और आपको समझ आया होगा कि इस तरह से आपका पेपर आपको दिखेगा, ठीक है। अब जो इसमें आपके थोड़े से क्वेश्चन थे वेन डायग्राम का था, वो मैं नहीं ले पाया क्योंकि उसकी डायग्राम बनाना मेरे को थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा था। तो नेक्स्ट सेशन में देखते हैं, आने वाले शिफ्ट के पेपर भी हम डिस्कस करेंगे। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को शेयर की, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।